हाई गाइस वेलकमबाग आज हम आपके लिए लेके आए ट्रेड से तो पहले हम यह समझते है कि market में कैसे टाइप की लोग आता है और option buyers आता है और option sellers आता है option buyers अच्छा हिना से पैसे कमा लेते हैं पर क्या वो consistently कमा सकता है यह आपको खुद को पूछना पड़ेगा आपको और option selling एक ऐसी चीज है तो एक option buyer भी जो successful होता है एक अच्छा कासा capital बनाने के बाद वो option selling पर shift होता है तो कि उसे उसे वो passive income की ज़रूद है वो consistent income की ज़रूद है तो option selling क्या होता है basically कि मैं option sell कर रहा हूँ तो मेरे losses भी limited है और profit भी limited है तो probability of me winning in the trade is very much more than what it is in option buying अगर market sideways जाता है या मेरी direction में जाता है तो मैं option selling में पैसा दोनों case में बनाना हूँ पर अगर मैं option buying की बात करो तो option buying में अगर मेरे against जाता है या sideways हो जाता है तो में loss ही करोगा और percentage of loss जो रहेगा वो selling से बहुत साधा रहेगा तो आप आपका capital daily option buying से 5-10% lose कर सकते हो आपको उतना minimum stop loss तो कोई भी रखता है जब option buying में हम entry लेते है तब और वही चीज़ option selling में 2% से जादा नहीं होता है तो trade safe यही है कि हम regular returns generate करना चाहते है आपके लिए एक passive income अपका generate करना चाहते है आपको stock market related कुछ पढ़ना कुछ करने की ज़रत नहीं है आप हम से अपना broker connect कीजे और directly आप order place कर सकते है analysis हम करेंगे entry exit हम करेंगे आपको एक passive income चाहिए जो annually 12-36% के पीच में हो तो आप trade safe joint कर सकते हैं